नमश्कार अजस्टो मरी गुरू में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आप सभी के साथ देशा अजस्टो मरी गुरू से आप सभी से मुखातिव होती हूँ आज की तारिक है 31 अक्टूवर और वार है मंगल वार शो में हम बात करेंगे दूद पाड़र और देशिगी के बारे में दूद पाड़र जहां पर उतपाद में व्रदी दर्श की जा रही है गस अताल लुके डूद के अपूर्टी बढ़नी की वैसे प्लांटों में नया उतपादन 22 प्रतीशत बढ़ हो गया है वहीं दूद पाड़ों की बिखड़ अनुकूल नहीं है जिससे स्टॉक का माल अंडरेट बिखड़ बिखने लगा है इदर कुछ कंपनियों विगद दो दिनोस्ती सरकारीभा की कारभाई से देशत का महौल बन गया है जिससे वैपार और गड़िया है आगे अतपादन और खपत को देखते होई दूद पाड़ों में 10 रुपे प्रती के लोग गिरावट के अभास हो रहे है नर्यात में कैसिन और दूद पाड़ों दोनों का सपोर्ट अनकूल नहीं है अंतहा अभी बिक्वाली करते रहना चाहिए देशीगी में 10 रुपे का मंदा हुआ है उतरबाद के प्लांटों में देशीगी उतपादर में प्रती होने लगी है दिवाली की बिक्री थोक में लगबग पूरी हो चुकी है लुकेट दूद के आपूर्टी उतरबाद के प्लांट में सवा करोड लीटर के करीब जा पहुंची है जिससे कंपनियों ने एक रुपे प्रती लीटर गटा कर 48-50 रुपे खरीद किया है बड़े टीनों में थोक बिक्री पूरी होने के बाद कंपनियों ने 10 रुपे प्रती किलो यानि 1500 रुपे प्रती टीन दिशी के भाव घटा कर 400 और 3600 प्रती टीन करती है लुकेट दूद की उपलब्दी को देखते हुए अभी तेजी नहीं है लेकिन दिवाली चटपूजा की कपत को देखते हुए कुछ दिन ठहराफ लग रहा है दोस्तों हमारे चनल को लाइक करना सब्सक्राइब करना ना भूलें जिसमाब को दिशो दुनिया की खबरें दे सकें दूद पड़ो का भाव है अभी चार सो तीस कच्चा दूद और तालिस सो पचास रुबे प्रती लेटर दोस्तों से स्ट्रुमनी गुरूब यानिस कुमूनिटीस पर काम करके पूर इस्टेशन के साथ आपको हर जनकारी देते हैं किसी भी पर जनकारी के लिए आप हमाई दियर नमबर पर कॉल करें हमसे समपर करें नमशकार